ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA में। कैसे हैं आप सभी? आई थिंक स्वस्थ होंगे। आइए आज की इस वीडियो में बात करते हैं अंक ज्योतिष के अकॉर्डिंग Moolank-5 वालों के संबंध में कि कैसा रहेगा आपका 2020 अगर आपका मूलांक है 5। अब कुछ लोग तो जानते होंगे कि मूलांक क्या है, लेकिन बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, तो उनके लिए फटाफट हम बता देते हैं। अगर किसी भी महीने की 5 तारीख को आपका जन्म हुआ है या फिर 14 तारीख को आपका जन्म हुआ है या फिर किसी भी महीने की 23 तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका मूलांक होगा 5। जी हाँ, कैसे? 5 तारीख को जन्म हुआ डायरेक्ट 5 हो गया, 14 को जन्म हुआ one plus four is equal to five, मतलब ऐसे ही ऐड करके जन्म तिथि को ऐड करके आपको सिंगल डिजिट में लाना होता है। 5 आता है ऐड तो हो गया आपका Moolank-5। अब आइए बात करते हैं आपके भाग्य के संबंध में। आपके स्वामी ग्रह हैं बुध, जो कि संचार के कारक ग्रह हैं। अंक ज्योतिष के अनुसार साल 2020 आपका जीवन अच्छा रखेगा। इस मूलांक वाले जातकों की शादी की संभावनाएं इस साल बहुत ज्यादा हैं। इसके साथ ही इस मूलांक के कुछ जातकों की मुलाकात किसी खास से इस साल हो सकती है और यह शख्स बहुत कम समय में ही आपके बहुत करीब आ जाएगा। अगर आप नया बिजनेस शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं या फिर अपने बिजनेस को विस्तार देने की सोच रहे हैं तो यह साल आपके लिए बहुत अच्छा है। नए कारोबार में आपको अच्छा मुनाफा हो सकता है। 5 वालों की सबसे अच्छी बात यह होती है कि इनमें बोलने की कला बहुत अच्छी होती है, तो आप उसको अपने कैरियर के रूप में भी ला सकते हैं, आपके लिए फ़ायदा ही रहेगा। शादीशुदा जातकों के लिए भी यह साल अच्छा रहेगा। अपने जीवन साथी के साथ आप अच्छा समय बिता पाएंगे और उनके साथ मिल करके कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं आप। पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा, लेकिन बच्चों को लेकर के आपको कुछ चिंताएं हो सकती हैं। उनकी संगति का ध्यान रखें, क्योंकि गलत संगति की वजह से वो अपनी राह भटक सकते हैं। इस साल आपकी संतान आपसे कोई बड़ी मांग कर सकती है जिसे पूरा करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। यात्राओं की संभावना इस साल थोड़ी कम रहेगी। आपके खर्चे भी नियंत्रण में रहेंगे, जिसकी वजह से आप काफ़ी हद तक इस साल में अनुकूलता हासिल करते हुए अपनी आर्थिक स्थिति को भी मजबूत बना पाएंगे। समाज में आपका मान और सम्मान दोनों ही बढ़ेगा, जिससे आपकी पर्सनालिटी का विकास होगा। कुल मिलाकर के देखा जाए तो साल 2020 Moolank-5 वालों के लिए काफी सुखद और प्रिडिक्टिव रहने वाला होगा। बस आपको मेहनत करनी होगी, आपको मेहनत से ही सफलता मिल सकती है, क्योंकि राहु का ये साल है। दो प्लस दो इक्वल टू चार होता है और 4 जो है राहु को रिप्रेजेंट करता है। तो राहु के पास सर है धड़ नहीं है, लेकिन आपको धड़ का इस्तेमाल करना होगा। सर का इस्तेमाल तो करना है, दिमाग को शांत रखना है, मेहनत करना है, बोलने की कला आप में अच्छी है, समझ अच्छी है, पर उसके लिए मेहनत करना होगा आपको, तो ही सफलता मिलेगी। हाथ पांव का भी आपको इस्तेमाल करना होगा, मेहनत करना होगा, फिर आपको सफलता से कोई नहीं रोक पाएगा। ये साल आपके लिए बेहतर जाएगा। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।